मित्रों जय माता दी। आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. Dharma Shiksha में हर रोज की तरह एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ आज का संपूर्ण राशिफल लेकर। ये राशिफल है मंगलवार यानी कि 1 December 2020 का। अगर आज के पंचांग की बात करें तो आज है विक्रम संवत 2077 मार्गशीर्ष मास कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि। प्रतिपदा तिथि आज शाम के 4 बजे तक रहने वाला है। उसके बाद द्वितीय तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र आज रहेगा रोहिणी। रोहिणी नक्षत्र आज सुबह के आठ बजकर चौंतीस मिनट तक रहने वाला है। उसके बाद मृगशिरा नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। व्रत त्योहार में ऐसा कुछ नहीं है। मित्रों अगर आपको आज का पंचांग और भी विस्तार से जानना है, एक एक मुहूर्तों के बारे में जानना है, डिस्क्रिप्शन में आज के पंचांग का लिंक दिया हुआ है, वहां जाकर आप आज का पंचांग जान सकते हैं विस्तार पूर्वक। आज के संपूर्ण राशिफल के वीडियो में हम जानने वाले हैं कुल 12 राशियों का आज का राशिफल। साथ ही हम जानेंगे आज का शुभ समय, अशुभ समय, दिशाशूल, शुभ खाद्य, राशि अनुसार क्या खाद्य पदार्थ आपके लिए शुभ रहेगा, राशि अनुसार कौन सा रंग आपके लिए शुभ रहेगा और राशि अनुसार कौन सा अंक आपके लिए शुभ रहने वाला है। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए और संपूर्ण राशिफल का लाभ उठाइए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें, साथ ही अपनी प्रतिक्रिया में यानी कि कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। मित्रों आज का राशिफल आपको बताना आरंभ करूं उससे पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज के ग्रहों की स्थिति पर, क्योंकि ग्रहों की स्थिति पर ही पूरा का पूरा राशिफल निर्भर करता है। जैसा कि आप जानते हैं तो चंद्रमा राहु के साथ है वृष राशि में, शुक्र तुला राशि में, बुध सूर्य केतु तीनों एक साथ वृश्चिक राशि में, गुरु शनि के साथ मकर राशि में, मंगल मीन राशि में विराजित है। वृष राशि में चंद्रमा आज रात के नौ बजकर पच्चीस मिनट तक रहने वाले हैं। उसके बाद चंद्रमा मिथुन राशि में प्रवेश कर जाएंगे। तो इन्हीं सभी ग्रहों का मिला जुला हाल आज के राशिफल में हम जानने वाले हैं। तो आइए बात करेंगे पहली राशि मेष राशि की। मेष राशि में चंद्रमा आज 12वें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप मेष राशि वालों के लिए आज का दिन उत्तम रहने वाला है। तरह तरह के स्वादिष्ट भोजन और मिठाइयों का आनंद आप आज उठा सकते हैं। परिवार में, रिश्तेदारों में आपसी सामंजस्य बना रहेगा। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आपके बचत में वृद्धि होगी, व्यापार में भी लाभ होगा। बैंक बैलेंस और बचत आपकी आज बढ़ती हुई नजर आ रही है। आज आपके लिए वस्त्र, आभूषण और रत्न खरीदने के योग बन रहे हैं। विद्यार्थी की अगर बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन मध्यम रहेगा। लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आपको आज ज़्यादा मेहनत करना पड़ सकता है, तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल ना रखें। स्वास्थ्य की बात करें अगर तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए ठीक ठाक रहने वाला है। किसी प्रकार की चिंता आपको रह सकती है, साथ ही अनिद्रा का सामना भी करना पड़ सकता है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन मध्यम रहने वाला है। जीवन साथी से आज दिन भर में कुछ अनबन होने की संभावना बन रही है, तो आपको आज आपसी सामंजस्य बनाकर रखना चाहिए। आज के दिन अगर ऑरेंज यानी कि संतरा खाते हैं तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाल रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर 9 रहने वाला है। बात करेंगे वृष राशि की। वृष राशि में चंद्रमा आज प्रथम स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप वृष राशि वालों के लिए आज का दिन बहुत ही सकारात्मक रहने वाला है। आज के दिन आप अपने पराक्रम के बल पर और मेहनत के बल पर आपकी आय में बढ़ोतरी होगी।
यात्रा के योग भी आपके लिए बन रहे हैं और यात्रा आपकी शुभ रहने वाली है। व्यापार के लिए या जीवन जीने के लिए आपको आज नए सहयोगी भी मिल सकते हैं। व्यापार और धन की अगर बात करें तो व्यापारियों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। आपके लिए आज अच्छे संयोग भी बन रहे हैं। आज के दिन अगर कुछ नया कार्य आरंभ करेंगे आप तो उसमें आपको सफलता मिलेगी, लेकिन नया कार्य आरंभ करने से पहले वीडियो के अंत में जरूर जान लें आज का शुभ समय क्या है। शुभ समय में ही नया कार्य आरंभ करें ताकि आपको सफलता की प्राप्ति निश्चित तौर पर हो। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन मध्यम रहने वाला है। विद्यार्थियों का निंद्रा ज़्यादा आ सकती है, तो अपनी निंद्रा पर नियंत्रण रखें और अपना ध्यान पूरा का पूरा अपने पढ़ाई पर ही लगावें। स्वास्थ्य की बात करें अगर तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है। फिर भी अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें, मौसमी बीमारियों से और महामारी से बच के रहने का प्रयास जरूर करना चाहिए आपको। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन उत्तम रहने वाला है। आज नए संबंधों की शुरुआत हो सकती है। नए संबंधों की शुरुआत करने से पहले अपने पार्टनर को जानने की कोशिश जरूर करें। आज के अंदर दही अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग गुलाबी रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर पाँच रहने वाला है। बात करेंगे अब मिथुन राशि की। मिथुन राशि में चंद्रमा आज दूसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप मिथुन राशि वालों के लिए आज का दिन थोड़ा खर्चीला रह सकता है। धार्मिक कार्यों पर और मांगलिक कार्यों पर आपके खर्चे हो सकते हैं। आपको आज कुछ अच्छे समाचार की प्राप्ति भी हो सकती है। प्रसन्नता में आपकी वृद्धि होगी। दिन भर खुश रहेंगे। आत्मसम्मान से भी आपका दिन आज भरा हुआ रहेगा। हर जगह आपको मान सम्मान की प्राप्ति भी होगी। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार करने वाले जातक आज थोड़ा संभल कर रहे हैं। अनावश्यक खर्च आपके हो सकते हैं, जिसका पूरा प्रभाव आपके व्यापार पर भी पड़ेगा। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। माँ सरस्वती का स्मरण करें और मेहनत करें, सफलता आपको जरूर मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपका स्वास्थ्य मध्यम रहने वाला है। गैस संबंधित समस्या का सामना आपको करना पड़ सकता है, तो अपने स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना चाहिए। प्रेम संबंध की बात करें तो दाम्पत्य जीवन की खुशियां बढ़ सकती है। विवाह के लिए प्रस्ताव भी आ सकते हैं। साथ ही नए संबंधों की शुरुआत भी हो सकती है, तो अपना ध्यान जरूर रखें। आज के दिन अपने खाद्य पदार्थ में नींबू का इस्तेमाल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग ऑरेंज कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर छह रहने वाला है। बात करेंगे अब कर्क राशि की। कर्क राशि में चंद्रमा आज तीसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज का दिन आपके लिए काफी बढ़िया रहने वाला है। आज आपकी कई प्रकार के इच्छाओं की पूर्ति हो सकती है। अपने से बड़े माता-पिता या बड़े भाई बहनों की कृपा आपको प्राप्त होगी। मान सम्मान भी मिलेगा। प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। ऑफिस में सगे संबंधियों में और मित्रों में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। आज का दिन आपके लिए कुल मिलाकर शुभ रहने वाला है। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो कर्क राशि के जातकों के लिए आज अचानक धन लाभ के योग बन रहे हैं। मकान और घर बनने के योग भी बन रहे हैं। व्यापारियों के लिए आज का दिन काफी लाभदायक भी रहने वाला है। आपके लिए अच्छे संयोग भी बन रहे हैं। अगर आज के दिन कुछ नया कार्य आरंभ करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी, लेकिन नया कार्य आरंभ करने से पहले वीडियो के अंत में जरूर जान लें आज का शुभ समय क्या है। शुभ समय में नया कार्य आरंभ करें ताकि आपको सफलता की प्राप्ति निश्चित तौर पर हो। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों के लिए आज के दिन सामान्य रहने वाला है, फिर भी मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल ना रखें। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है। आज आपका मन और शरीर दोनों स्वस्थ रहेगा। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। रिश्तों में नई शुरुआत भी हो सकती है, तो नए रिश्ते बनाने से पहले सोच समझकर फैसला लें। आज के दिन अगर दूध या दूध से बनी हुई चीज़ें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग गोल्डन कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर चार रहने वाला है। बात करेंगे सिंह राशि की। सिंह राशि में चंद्रमा आज चौथे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप सिंह राशि वालों के लिए आज के दिन रुके हुए कार्य को और फंसे हुए कार्य को बनाने वाला दिन है। जितने भी आपके रुके हुए और फंसे हुए कार्य हैं उन सबको खत्म करने की कोशिश करें। आज उनको खत्म करने में आपको सफलता भी मिलेगी। मान सम्मान में वृद्धि होगी। पिता का भी भरपूर सहयोग आपको प्राप्त होगा। आपकी कुंडली से आपके संतान को सफलता की प्राप्ति होगी और उनके कार्य भी बनेंगे। साथ ही अपने गुस्से को नियंत्रण में रखें। पड़ोसियों से, मित्रों से, सगे संबंधियों से सबसे संबंध मधुर बनाने की कोशिश करें। उनसे लड़ाई झगड़े के योग भी बन रहे हैं तो उत्तम यही रहेगा कि आप अपने आप पर ही नियंत्रण रखें, किसी से भी लड़ाई झगड़ा तो बिल्कुल भी ना करें। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार में आज आपको हानि हो सकती है। व्यर्थ के खर्चे और फिजूल खर्चों से बच के रहें। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए भी आज का दिन खर्चीला रह सकता है। अपने फिजूल खर्चों पर बिल्कुल नियंत्रण रखें। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए मध्यम रहने वाला है। आज आपको किसी प्रकार की मानसिक परेशानी हो सकती है। स्वास्थ्य की बाद बात करेंगे प्रेम संबंध की। प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन सामान्य से कम रहने वाला है। जीवन साथी से वाद विवाद हो सकते हैं, तो आपको आज आपसी सामंजस्य बनाकर रखना होगा। आज के दिन ब्राउन राइस यानी कि पक्का चावल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग केसरिया रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर एक रहने वाला है। कन्या राशि में चंद्रमा आज पांचवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप कन्या राशि वालों के लिए आज का दिन आध्यात्मिक दृष्टि से बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। भगवान की पूजा पाठ में आपको सफलता मिलेगी और भगवान का आशीर्वाद भी आपको प्राप्त होगा। अपने से बड़े और गुरुजनों का आशीर्वाद प्राप्त होगा। तीर्थ यात्रा का भी योग आपके लिए बन सकता है। साथ ही साथ अच्छे समाचार की प्राप्ति भी होगी। अगर कहीं मेहमान बनकर आप जाते हैं तो आपका स्वागत बहुत अच्छे तरीके से किया जाएगा। मेहमानबाजी का पूरा आनंद आप उठा पाएंगे। मित्रों तथा बड़े भाई बहनों के सहयोग से कैरियर में आपको सफलता मिल सकती है। माता के स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना चाहिए। आज बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आपके भाग्य में वृद्धि होगी, आय के स्रोत बढ़ेंगे, व्यापार में भी लाभ आपको होगा। बड़े भाई बहनों का सहयोग भी प्राप्त होगा। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों के लिए आज का दिन उत्तम रहने वाला है। सफलता की प्राप्ति आपको होगी। जो विद्यार्थी प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उन्हें भी सफलता आज मिल सकती है। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए सामान्य रहने वाला है, तो अपने स्वास्थ्य का फिर भी ध्यान रखना चाहिए आपको। मौसमी बीमारियों से और महामारी से बचकर रहने का प्रयास करना चाहिए। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन बढ़िया रहने वाला है। अपने जीवन साथी के साथ सामंजस्य बना के रखें।
आज के दिन अगर बादाम अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाल रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर पाँच रहने वाला है। बात करेंगे तुला राशि की। तुला राशि में चंद्रमा आज छठे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप तुला राशि वालों का संतान की तरफ से थोड़ी चिंता रह सकती है, तो अपने संतान का ध्यान रखें। आपके अधीनस्थ कर्मचारियों और नौकरों का सहयोग आज आपको भरपूर मिलने वाला है। हिम्मत और पराक्रम आपका बना हुआ रहेगा। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आज का दिन आपके लिए काफी उन्नतिदायक रहने वाला है। आपकी उन्नति हो सकती है, आय के नए स्रोत भी बनेंगे, साथ ही साथ व्यापार में भी लाभ होगा। पैतृक संपत्ति का लाभ आपको मिल सकता है। डूबा हुआ फंसा हुआ कोई धन भी प्राप्त हो सकता है। छोटे भाई बहनों से सहयोग तथा लाभ आपको मिलेगा। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों के लिए आज के दिन मध्यम रहने वाला है। विद्यार्थी एकाग्रता में कमी महसूस कर सकते हैं, लेकिन आपको एकाग्रचित होकर अपनी पढ़ाई में मेहनत करना चाहिए। कैरियर में थोड़े बहुत संघर्ष के योग बन रहे हैं, लेकिन संघर्ष के पश्चात सफलता मिलने के योग भी बन रहे हैं, तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल ना रखें। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य आपका अच्छा रहने वाला है आज, फिर भी अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखना चाहिए आपको। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है। जीवन साथी से हल्की नोकझोंक के बाद संबंध बाद में ठीक हो जाएंगे। आज के दिन का चुकंदर अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग सभी प्रकार के चमकीले रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर रहने वाला चार। बात करेंगे वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि में चंद्रमा आज सातवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप वृश्चिक राशि के जातकों के लिए आज का दिन प्रसन्नता से भरा हुआ रहने वाला है। आज दिन भर में आपको कुछ अच्छे समाचार की प्राप्ति हो सकती है। परिवारजनों और सगे संबंधियों में आपस में प्रेम और सद्भाव बना रहेगा। ऑफिस में सहकर्मियों का सहयोग प्राप्त होगा। सरकारी कार्यों से आपको लाभ मिलेगा। आज किसी प्रियजन से आपकी मुलाकात हो सकती है। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो आज पार्टनरशिप के माध्यम से व्यापार में आपको लाभ हो सकता है। ससुराल के पक्ष से कुछ धन की प्राप्ति आपको हो सकती है। भूमि, प्रॉपर्टी और मकान के सुख में वृद्धि होगी। आपके व्यक्तिगत सुख में भी वृद्धि होगी, साथ ही साथ आपकी आय में भी बढ़ोतरी होगी और बचत भी आपकी आज बढ़ती हुई नजर आ रही है। बात करेंगे विद्यार्थी की। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन मेहनत से भरा रह सकता है, लेकिन आपका दिन उत्तम रहने वाला है। मेहनत जो भी करेंगे फल उसका जरूर मिलेगा आपको। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य आपका सामान्य रहेगा। बुजुर्ग जातकों को जोड़ों का दर्द परेशान कर सकता है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें। प्रेम संबंध की बात करें तो आज दाम्पत्य जीवन की खुशियां बढ़ सकती है। जीवन साथी के सहयोग से आपके काम भी बनेंगे। प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन कुल मिलाकर बहुत ही अच्छा रहने वाला है। आज के दिन अगर जौ या जौ से बनी हुई चीज़ें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग ऑरेंज कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर एक रहने वाला है। बात करेंगे धनु राशि की। धनु राशि में चंद्रमा आज आठवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप धनु राशि के जातकों के व्यक्तित्व में निखार आज आ सकता है। आत्मविश्वास में बढ़ोतरी हो सकती है। आज के दिन अपने व्यक्तित्व पर विशेष तौर पर ध्यान दें। आज के अपने गुस्से पर भी नियंत्रण रखें। किसी से वाद विवाद में तो बिल्कुल भी ना पड़ें। पड़ोसियों तथा छोटे भाई बहनों से संबंध मधुर रखने का प्रयास करें। घर से जब भी बाहर निकलें तो अपने वाहन को नियंत्रण में चलाएं, धीरे चलाएं। आज लड़ाई झगड़े के साथ साथ दुर्घटना के भी योग बन रहे हैं, तो आपको थोड़ा संभल कर रहना होगा।
आज के दिन जब भी घर से बाहर निकलें तो वीडियो के अंत में बताए गए शुभ खाद्य को खाकर ही निकलें, ताकि घर से बाहर आपको किसी प्रकार के दुर्घटना या लड़ाई झगड़े का सामना न करना पड़े। व्यापार और धन की बात करें तो आय की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए सामान्य रहने वाला है, फिर भी अपने व्यापार पर ध्यान देने की आपको आवश्यकता है। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन सामान्य से थोड़ा कम रहेगा। विद्यार्थी अपने मन को भटकने से बचाएं। आज आपका मन अपेक्षाकृत ज़्यादा चंचल रह सकता है। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानियां आ सकती है, मानसिक तनाव भी रह सकता है, किसी प्रकार की चिंता रह सकती है। प्रेम संबंध की बात करें, जीवन साथी से सामंजस्य भी बना के रखें। जीवन साथी से थोड़ी बहुत मनमुटाव हो सकती है, तो आपको ही अच्छे संबंध बना के रखने होंगे। आज के दिन दही अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग फालसई रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर रहने वाला है नौ। बात करेंगे मकर राशि की। मकर राशि में चंद्रमा आज नौवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप मकर राशि वालों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। आध्यात्मिक सुख मिलेगा आपको, पूजा पाठ में, धार्मिक कार्यों में आपका मन लगा रहेगा। भगवान की कृपा भी आप पर बनेगी। सरकारी ऑफिस से संबंधित कार्य आपके आज सफल रहने वाले हैं। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो धन प्राप्ति के नए अवसर आपको मिल सकते हैं। व्यापार में भी लाभ होगा, ऑफिस में भी सहकर्मियों का सहयोग प्राप्त होगा। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन उत्तम रहने वाला है। माँ सरस्वती की कृपा पर बनी रहेगी, तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल ना रखें। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है, लेकिन गैस संबंधित कुछ समस्या आपको रह सकती है, तो बाहर के खाने से बचें, मसालेदार खानों से बचें, इससे आपके स्वास्थ्य खराब हो सकते हैं। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन ठीक ठाक कहा जा सकता है। जीवन साथी के मन में विश्वास बढ़ाने की कोशिश करें, इससे आपके संबंध बेहतर होंगे। आज के दिन सेब अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग नीला रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर आठ रहने वाला है। बात करेंगे kumb राशि की। kumb राशि में चंद्रमा आज दसवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप kumb राशि वालों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। प्रतिष्ठा में आपकी वृद्धि होगी, हर जगह आपको मान सम्मान भी मिलेगा। भविष्य के लिए आपको इस सकारात्मक योजना आज बना सकते हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो आज का बनाया हुआ योजना आपको आने वाले दिनों में सफलता की प्राप्ति करा सकता है। व्यापार और धन की बात करें तो सभी प्रकार की भौतिक सुख सुविधाएं मिलेंगी, जैसे मकान, भूमि, वाहन। माता के सुख में भी वृद्धि होगी। जो भी कार्य आपके दैनिक जीवन में आप करते हैं उसमें आपकी रुचि बनी रहेगी, जिसके फलस्वरूप उस कार्य में आपको सफलता भी मिलेगी। आर्थिक दृष्टि से आज के दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है। व्यापार में लाभ होने के योग भी बन रहे हैं। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। अपने लक्ष्य को साधने के लिए विशेष रणनीति बनाएं, इससे आपको फायदा होगा। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है, लेकिन आपकी मानसिक शांति आज अस्थिर रह सकती है, किसी प्रकार की चिंता रह सकती है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन सामान्य रहने वाला है। जीवन साथी से आपसी सामंजस्य बना के रखें।
आज के दिन ब्राउन राइस यानी कि पक्का चावल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग ऑरेंज कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर पाँच रहने वाला है। बात करेंगे मीन राशि की। मीन राशि में चंद्रमा आज ग्यारहवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप मीन राशि वालों के करियर के लिए आज का दिन बढ़िया रहने वाला है। आज आपको परिवारजनों का पूरा साथ मिलेगा, खास करके छोटे भाई बहनों से। ऑफिस में भी सहकर्मियों का सहयोग प्राप्त होगा। आज के दिन आपके लिए यात्रा के योग बन रहे हैं और यात्रा आपकी शुभ रहने वाली है। पिता का भी भरपूर सहयोग आपको मिल सकता है। आज बात करेंगे मीन राशि के व्यापार और धन की, तो मीन राशि के जो तक भौतिक सुख सुविधाओं की चीज़ें बेचते हैं, जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान, मोबाइल फ़ोन, फ्रिज, कपड़े इत्यादि, उनके लिए आज का दिन बढ़िया रहने वाला है। उनके व्यापार में वृद्धि होगी। अगर कहीं आपके पैसे बकाया हैं तो वहाँ से पैसे जरूर मांगे, वहाँ से पैसे आपको आज मिल सकते हैं। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। मेहनत करें, उसका पूरा फल आपको मिलेगा। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है। सुबह सुबह अंकुरित अनाज खाएं, इससे आपका पेट साफ रहेगा और स्वस्थ भी रहेंगे। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन बढ़िया रहने वाला है। जीवन साथी के साथ कुछ खाली समय व्यतीत करें, इससे आपके संबंध और भी ज़्यादा मधुर होंगे। आज के दिन बादाम अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाल रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर एक रहने वाला है। तो मित्रों ये था आज के बारह राशि का राशिफल। अब जान लेते हैं आज का शुभ समय। आज का शुभ समय यानी कि गुलिकाल रहने वाला है दिन के बारह बजकर दस मिनट से लेकर एक बजकर अट्ठाईस मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आप आरंभ करेंगे उसमें आपको सफलता हाथ लगेगी। आज का अशुभ समय यानी कि राहु काल रहने वाला है दिन के दो बजकर सैंतालीस मिनट से लेकर चार बजकर पाँच मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य करने से बिल्कुल बचें, असफलता हाथ लग सकती है। दिशाशूल आज उत्तर दिशा में रहने वाला है। उत्तर दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से यात्रा ना करें। आज शुभ खाद्य आज का गुड़ रहने वाला है। गुड़ खाकर यात्रा आरंभ करेंगे, कोई नया कार्य आरंभ करेंगे तो आपके कार्य आज बनेंगे। तो मित्रों ये था आज का संपूर्ण राशिफल। कल के संपूर्ण राशिफल के लिए जुड़े रहें Dharma Shiksha के साथ और देखते रहिए Dharma Shiksha. जय माता दी।